नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, अगर आपका जन्मदिन हो और वो जन्मदिन कोई ऐसे कारण से डिस्टर्ब हो जाए तो आपको कितना ज़्यादा गुस्सा आएगा। आप सोचेंगे कि आज मेरा एक स्पेशल दिन था, वो पूरा का पूरा खराब कर दिया है। यही मामला हुआ राजस्थान के मुख्यमंत्री गहलोत साहब के साथ। तीन मई को उनका जन्मदिन था। तीन मई को हालाँकि ईद भी थी, परशुराम जयंती भी थी, अक्षय तृतीया भी थी, पर उनका जन्मदिन विशेष था। उन्होंने बहुत सारे प्रोग्राम रखे हुए थे। उनके चाहने वालों ने बहुत सारे प्रोग्रामों को उनके लिए सजोया था या कहें कि अरेंज किया था, पर उन सब पर मिट्टी पड़ गई या कहें कि उनको कैंसिल करना पड़ गया। इसका कारण कुछ नहीं है, जो उनका एडमिनिस्ट्रेशन है, जो उनका वीक एडमिनिस्ट्रेशन है, वो ही सबसे बड़ा कारण बन के उभरा है। दो मई और तीन मई को jodhpur के अंदर जो घटना घटी, उससे उनका जो कार्यक्रम है सारा का सारा सत्यानाश हो गया। दो मई में भी वहाँ jodhpur के अंदर इस्लामिक जो झंडे हैं या तीन मई की सुबह सुबह जो इस्लामिक झंडे हैं उनको लेकर हिंदू और मुसलमान धर्मों के लोगों के बीच मनमुटाव हुआ, उनके बीच सांप्रदायिक हिंसा का रूप लिया और पत्थरबाजी, जो पत्थरबाजी हम कभी कश्मीर में सुना करते थे, वो पत्थरबाजी कश्मीर से आते आते कहीं पर कर्नाटका, कहीं jodhpur में आ गई है। दोस्तों, हिंदू संगठनों को वहां समझाया गया था कि आप जो तीन दिन का आपका प्रोग्राम है परशुराम जयंती का, तीन मई को ये थोड़ा आप होल्ड कर लीजिएगा, जिससे कि जो वहां पर एक कबूतर वाला चौक है वहां पर ये लोग अपनी नमाज कर सकें, क्योंकि वो हमेशा की तरह करते हैं। तो ब्राह्मण समाज के लोगों ने उस बात को माना और उन्होंने बोला कि ठीक है, हम अपने झंडे या अपनी जो भी व्यवस्था की हुई है वो हटा लेते हैं इन लोगों के लिए। लेकिन जब वहां पर रात के समय इस्लामिक धर्म का जो झंडा है या कहें कि आईएसआईएस टाइप के या पाकिस्तान के झंडे फहराए जाने लगे और जब वहां मूर्तियां लगी हुई थी उनको काली टेप से बांधकर या पन्नी से ढका जाने लगा, इस चीज पर विवाद बढ़ा और विवाद बढ़ने की वजह से वहां पर सांप्रदायिक हिंसा फैल गई, जिसके चलते वहां पर सारी इंटरनेट सेवाएं बंद कर दी गई, जिसके चलते वहां पर कर्फ्यू की स्थिति पैदा हो गई। इसी बीच तीन तारीख को गहलोत साहब का जन्मदिन था। गहलोत साहब अगर अपनी पुरानी घटना जो पिछले कुछ दिन पहले राजस्थान के अंदर करौली में हुई थी, वहां से अगर इस बात को समझ लेते कि भाई ऐसी घटना भविष्य में भी हो सकती है अगर हमने ढिलाई दी, वहीं पर अगर टाइट कर देते तो ऐसी घटना ना होती और वो आराम से अपना जन्मदिन भी बना सकते थे। दोस्तों, एक बात सोचने योग्य है कि यूपी में, यूपी की पॉपुलेशन तो सबसे ज़्यादा है और यूपी का जो एरिया है वो भी बड़ा ही है। ऐसा है कि राजस्थान से तो बड़ा नहीं, लेकिन हाँ पॉपुलेशन में अगर हम बात करते हैं पर कैपिटा, अगर हम लोग ग्रोथ की बात करें या पर कैपिटा पॉपुलेशन की बात करें या लोगों की डेंस पॉपुलेशन की बात करते हैं तो वो यूपी में सबसे ज़्यादा है। आपने सुना है कि यूपी में एक भी पत्थर चला हो?
या यूपी में कहीं पर इस तरीके का विवाद सामने आया हो, किसी मार्केट में या किसी गोल चक्कर पे या किसी धार्मिक स्थल के सामने या आसपास? नहीं ना, क्योंकि यहाँ डेटरेंट है, यहाँ सभी धर्मों के लिए एक समान नियम और कानून रखे गए हैं। ऐसा नहीं है कि एक को बढ़ावा दिया जा रहा है, एक को दबाया जा रहा है। चीज़ें समाज में तभी डिस्टर्ब होती हैं जब एक को बढ़ाया जाता है और एक को कम आका जाता है। तो दोस्तों, देखना यह है कि गहलोत सरकार अब भी सेकुलरिज्म का चोला पहनकर इस चीज़ को डील करती है या आने वाले दिनों में हमें राजस्थान में और भी घटनाएं देखने को मिल सकती हैं या नहीं। आप भी अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा कि इसमें गहलोत सरकार की कितनी बड़ी नाकामी है या ये वहां के लोगों को या वहां के जो बीजेपी सरकार में आने के प्रयास कर रही है उनका ये बनाया गया षड्यंत्र है। धन्यवाद दोस्तों।